हेलो ब्यूटीफुल पेरेंट्स, आज की वीडियो में हम बात करते हैं हमारे बच्चों के राइटिंग SkillDevelopment की। छोटी उम्र में हम ऐसा क्या कर सकते हैं कि फ्यूचर में जाके वो राइटिंग में एक्सपर्ट बन जाए। Yes, I am talking about pre-writingactivities. इस वीडियो में मैं शेयर करने जा रही हूँ पांच ऐसी एक्टिविटी जो हमारे बच्चों को स्कूल रेडी करेंगी, उनको लंबे टाइम तक इंगेज तो रखेंगे ही, साथ ही साथ उनके जो fine motor skill है वो डेवलप करेंगे, हैंड के जो मसल है वो स्ट्रेंथन करने में मदद करेंगी। PrewritingActivities वो होती है जो उनको बाद में स्कूल जाके राइटिंग करने में मदद करती है। जितना हम pre-writing skill में इन्वेस्ट करेंगे, टाइम इन्वेस्ट करेंगे, उनको एक्टिविटीज करेंगे, उतना ही उनको स्कूल में जाके इजी होने वाला है राइटिंग करने में। एक्टिविटीज मैंने एज वाइज रखी है, कौन सी एक्टिविटी किस एज से स्टार्ट करनी है वो बता रखी है, तो आप वीडियो को एंड तक देखने की कोशिश जरूर करना और जाते जाते सब्सक्राइब करके ही जाना। So without further ado let's dive into the video.
Okay, शुरुआत करते हैं सेंसरी ट्रे से। एक प्लेट में सूजी, चावल, आटा या कोई भी टेक्सचर वाली चीज़ें रख के आप ये एक्टिविटी करवा सकते हो। इसमें हम बच्चों को इसी तरह से कोई भी नंबर, अल्फ़ाबेट या कोई भी शेप, लाइन कुछ भी करा सकते हैं। ये एक्टिविटी करने में सबसे इजी है और साथ ही बच्चे इंजॉय भी बहुत करते हैं। वैसे भी बच्चों को इस टाइप के टेक्सचर वाले जो फील कर सकते हैं वो वाली एक्टिविटीज़ बहुत पसंद होती है। आप इसमें अगर बच्चा छोटा है और शेप अच्छे से नहीं बना पा रहा तो इस टाइप से आप पहले आप शेप बना लो, उसके बाद बच्चे को उसमें ट्रेस करने दे सकते हो। सेंसरी ट्रे एक्टिविटी हम बच्चों को वन ईयर प्लस से स्टार्ट कर सकते हैं, पर अगर बच्चा बहुत छोटा है और कुछ भी चीज़ें मुंह में डालता है तो आप अपनी निगरानी में ही करिए। हमारी दूसरी एक्टिविटी है hand painting या फिंगर पेंटिंग। जनरली हम बच्चों को हैंड से पेंटिंग करने नहीं देते, इसीलिए कि कुछ ज़्यादा ही मेसी हो जाता है सोच के, बट उनके अंदर के आर्टिस्ट को जगाना है और खासकर राइटिंग SkillDevelop करने के लिए हैंड एक्सपोज होना बहुत ज़रूरी होता है। जितने बच्चे हाथ से एक्टिविटीज़ करेंगे, फिंगर से एक्टिविटीज़ करेंगे, उतने ही उनके मसल स्ट्रांग होंगे और राइटिंग में उनका स्किल डेवलप होगा। ये एक्टिविटी भी आप वन ईयर प्लस के बच्चों से स्टार्ट कर सकते हो। बस इंश्योर करना है कि कलर नॉन टॉक्सिक हो, बच्चा बार बार हाथ मुंह में करता है या कुछ भी खाने की कोशिश करता है तो उसको हटाना है, आपके निगरानी में ही ये एक्टिविटी करवानी है। एक्टिविटी स्टार्ट करने से पहले बच्चों को इंटरेस्ट जगाना बहुत ज़रूरी होता है, तो आप पहले कुछ भी पिक्चर बनाइए और आप हाथ से पेंटिंग करिए, फिर बच्चे को दिखाइए कि कैसे पेंटिंग होती है, फिर वो वही कॉपी करने की कोशिश करेगा और नेक्स्ट टाइम से वो खुद करने लग जाते हैं।
हमारी अगली एक्टिविटी है beading for fine motor skill. Beading भी एक बहुत ज़रूरी एक्टिविटी में से एक है। इससे हमारे बच्चे का fine motor skill इन्हेंस होता है, साथ ही हैंड आई कोऑर्डिनेशन भी बहुत अच्छी होती है। आप छोटे बच्चों के लिए बड़े बड़े बीड्स लेके आ सकते हो और उसमें शू लेस की सहायता से beading करवा सकते हो। मैंने इस तरह के अल्फ़ाबेट्स लिए थे जिसमें बीच में होल है, तो अपनी आराम से ये एक्टिविटी कर सकती है और इसमें रिस्क भी बहुत कम रहता है। मार्केट में beading के लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप के टॉयज़ मिलते हैं, आप उनसे भी ये एक्टिविटी करवा सकते हो। टू इयर्स प्लस के बच्चों से हम ये एक्टिविटी स्टार्ट करेंगे और पहले अटेम्प्ट में ही वो परफेक्ट हो जाएंगे, ये नहीं सोचेंगे, बार बार करेंगे तो परफेक्ट हो ही जाएंगे। Now moving to our very underrated Play-Doh activity. अगर आप चाहते हो कि आपका बच्चा राइटिंग स्किल में एक्सपर्ट बन जाए तो प्लेडो ज़रूर खेलने दे बच्चों को। इनके साथ creativity करते करते बच्चे के हैंड मसल बहुत स्ट्रांग हो जाते हैं। इसी तरह डो रोल करने दे और उनको स्क्वीज करने दे, या कोई शेप है आपके पास इस तरह के तो शेप बनाने दे। कटिंग के लिए भी कर सकते हो आप, कुछ भी करा सकते हो प्लेडो के साथ। इससे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के शेप भी मिलते हो, वो भी करा सकते हो। तो ये खेलते खेलते बच्चे राइटिंग में मास्टर बन जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। प्लेडो भी आप वन ईयर प्लस से स्टार्ट कर सकते हो, बस इंश्योर करना है कि ये डो नॉन टॉक्सिक हो और आप अपने साथ रख के बच्चों को प्लेडो खिला सकते हो। क्योंकि मैंने पहले भी कहा कि बच्चे की आदत होती है छोटी-छोटी चीज़ें मुंह में डालने की, हर चीज़ मुंह में डालते हैं तो ये डेंजरस हो सकता है उनके लिए। तो आपको बच्चों को अकेले इन इस टाइप के टॉयज़ के साथ नहीं छोड़ना है, ये रिस्की हो सकता है। बस आप केयर गिवर के साथ या अपने साथ रख के बच्चों को प्लेडो खिला सकते हो। अब बात करते हैं वीडियो की लास्ट बट बहुत ज़रूरी एक्टिविटी की, वो है पैटर्न राइटिंग एक्टिविटी। ये एक्टिविटी हमारे बच्चों को अर्ली राइटिंग कंसेप्ट इंट्रोड्यूस कराती है, साथ ही बच्चों को अगर रिकॉग्नाइज एंड रेप्लिकेट पैटर्न भी समझाती है। आप इस टाइप के बुक्स मिलते हैं मार्केट में, वो लेके बच्चों को प्रैक्टिस करा सकते हो। 2.5 ईयर प्लस से पैटर्न राइटिंग स्टार्ट करेंगे तो बच्चा स्कूल के लिए टाइमली रेडी हो जाएगा। इस टाइप के एक्टिविटी से एक तो बच्चों का fine motor skill इन्हेंस होता है और दूसरा बच्चों का फोकस इम्प्रूव होता है, जो कि स्कूल के लिए बहुत ज़रूरी है फोकस करना। इस तरह से आपका काम बहुत इजी हो जाएगा अगर ये बुक आपको मिल जाती है तो। एक क्रेयॉन ले लो और बच्चों को लाइन, ये स्टैंडिंग लाइन होती है, फिर स्लीपिंग लाइन होती है, जिगजैग लाइन, कार्व, ये सारे पैटर्न इसमें बने होते हैं, तो आप आराम से उनको करवा सकते हो। सो आप ये एक्टिविटी घर पे ज़रूर करवाइए। कभी-कभी हमारे बच्चों को डायरेक्ट बुक में करना बोरिंग लगता है, क्योंकि छोटे बच्चे होते हैं, दो ढाई साल के बच्चों को बुक में करवाना उतना इजी नहीं होता, तो आप इस टाइप से बड़े बड़े पैटर्न के वाइब्रेंट कलर के डॉट ट्रेसिंग भी करवा सकते हो। इसमें हमारा इंटेंशन यही है अभी के लिए कि बच्चों के हैंड के फिंगर्स और हैंड मसल स्ट्रांग बने ताकि उनको स्कूल जाके कोई प्रॉब्लम ना आए, दिक्कत ना आए राइटिंग के लिए। किसी भी तरह उनको उनके फिंगर को इंगेज रख के एक्सरसाइज करवा सकते हो ताकि उनके मसल स्ट्रांग बने। ओके, अगर आप नए हो और वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब दिस चैनल. इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है और अच्छे अच्छे वीडियोस लाने की। इस चैनल में आपको रेसिपीज़ मिलेंगे, हेल्दी रेसिपीज़ मिलेंगे, बच्चों से रिलेटेड एक्टिविटीज़ मिलेंगी और मदर के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलेगी। So please consider subscribing this channel.
ये थी हमारी कुछ pre-writingactivities जो हम अवनी को कराते आ रहे हैं और उसको स्कूल रेडी करने में बहुत हेल्प की है इन एक्टिविटीज़ ने। सो, आप भी अपने बच्चे को नए सेशन के लिए रेडी कर रहे हो तो अपने डेली रूटीन में ये एक्टिविटीज़ भी जरूर इंक्लूड करना। और आपके फ्रेंड सर्कल में कोई बच्चों को स्कूल रेडी कर रहे हैं तो प्लीज़ ये वीडियो उनके साथ शेयर करना और सब्सक्राइब करने के लिए बोलना। कमेंट सेक्शन में जाके अपने बेबी के एज जरूर लिखना ताकि मैं अगली वीडियो उसी हिसाब से प्रिपेयर कर सकूँ। Thank you for watching this video. See you very soon. Take care. नमस्ते, बाय बाय।